जय हो, मैं हूं संदीप अखिल, आप देखत हो हमारे साथ देसी टॉक। देसी टॉक में आज हमारे साथ हैं छत्तीसगढ़ गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष Mahant Ram Sundar Das जी। आपके बहुत बहुत स्वागत है देसी टॉक में।
बहुत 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 धन्यवाद, धन्यवाद आपको।
ये हमारे सौभाग्य की बात है कि आपके सानिध्य हमला मिलत है। बहुत सारा बात आपके विषय में आज हमला जाने के मौका मिली। तो सबले पहले मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपके जन्म कब और कहाँ हुई?
मोर जन्म बिलासपुर जिला के ग्राम पिहरीद में होए है।
हाँ।
अभी वर्तमान वह जांजगीर चांपा जिला है, सक्ती तहसील और मालखरौदा से लगे हुए गांव है ग्राम पिहरीद।
हाँ।
वहाँ 6 जून 1966 के जन्म होइस और ग्रामीण परिवेश में ही हमारा पूरा बचपन बीते है।
जी। जी, आप, अ, दूधाधारी मठ ले कैसे जुड़े हो आप?
माता पिता के बहुत इच्छा रहीस कि संस्कृत के शिक्षा लेना चाहिए, संस्कृत में आगे बढ़ना चाहिए।
हाँ। हम्म।
और जहाँ जन्म होइस वहाँ आसपास में कोई संस्कृत के लिए उच्च शिक्षा के स्थान नहीं रहीस है, तो दूधाधारी मठ में आ करके, दूधाधारी मठ में रह करके, दूधाधारी मठ के द्वारा ही संचालित संस्कृत महाविद्यालय है, जो 1955, 2 अक्टूबर 1955 के श्रद्धेय गुरुदेव राजेश्री महंत वैष्णव दास जी महाराज जी खोले हैं और भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का शुभारंभ करे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
वही महाविद्यालय में मैं 5 साल तक के शिक्षा अध्ययन करें।
हम्म।
वहीं से B A class six, M A class six मैं पढ़े के बाद दूधाधारी मठ में ही रह कर को मैं विद्या अध्ययन करे हूँ।
हम्म। हम्म। जी, संस्कृत जिन, अ, भाषा है हमार, जिन पुराना हमार प्राचीन भाषा है, ओला लेके विश्व में दूसर देश में बहुत काम होते, मतलब वैज्ञानिक मन वो विषय में संस्कृत के माध्यम से वहाँ तक पहुँचे के प्रयास करत हैं, लेकिन हमारे देश में संस्कृत बहुत पिछड़ गए है।
निश्चित रूप से संस्कृत देववाणी भाषा कहे गए हैं और संस्कृत भाषा ला समस्त भाषाओं की जननी भी कहे गए, सब भाषा के जननी है संस्कृत भाषा और बहुत ही समृद्ध भाषा संस्कृत भाषा है।
हम्म। जननी कहे जाते, हाँ। हम्म। हम्म।
और विद्वान मन, वैज्ञानिक मन तो ये भी कहे हैं कि आज के जो कंप्यूटर है वो सबसे ज़्यादा संस्कृत के जो आ, बात है वही वह सबसे ज़्यादा समझते आ, वो भा संस्कृत भाषा ला।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। समझते ओकर भाषा, हाँ, सही कहना है। हाँ।
और हम जितना भी वेद पुराण है, जितना धार्मिक ग्रंथ है, वो संस्कृत देववाणी भाषा में ही लिखे गए हैं।
हम्म। हम्म।
सबसे प्रसिद्ध हमारा जो गीता है वो संस्कृत में ही लिखे गए हैं, जेला भगवान कृष्ण अपन मुख से उच्चारित करे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे संस्कृत बहुत समृद्ध भाषा है, एक प्रचार प्रसार होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
विदेश में तो होबे करत है।
होबे कर।
हमर
जर्मनी जैसे देश में आप लोग बताऊं महाराज जी, जर्मनी में जिन है में काफ़ी शोध हुआ थे संस्कृत ला लेके, काफ़ी अच्छा काम वहाँ हुए थे, लेकिन वैसन काम हमारे देश में नहीं हुआ थे।
संस्कृत भाषा भारतवर्ष के पहले जन भाषा रही से, ये बोलचाल के भाषा रही से, बोला पुनः से लाना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
काबर कि हम जितना भी वेद पुराण हैं ये सब संस्कृत में ही लिखे गए हैं।
हम्म। हम्म।
जितना भी आप ला उदाहरण मिली संस्कृत में, जितने भी लोकोक्ति हैं ये सब सुभाषित हैं संस्कृत में ही हैं।
हम्म। हम्म।
तो निश्चित रूप संस्कृत के प्रचार प्रसार होनी चाहिए।
हाँ। हम्म।
जैसे कि good morning, good night, good afternoon, लेकिन संस्कृत में यदि हम जाथन तो ओखर अलग अलग है कि भोजन के करे समय के मंत्र, सुबह उठो तो कराग्रे वसते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती, ऐसे टाइप के हम शुरुआत करथन। वो संस्कार अब धीरे धीरे कम हुआ थे।
निश्चित रूप से ये संस्कार डाले के लिए हमार बुजुर्ग मन ला, घर के मुखिया ला ये बात के ध्यान रखना चाहिए कि वो अपन छोटे छोटे लड़का मन में संस्कार डालें, भारतीय संस्कृति और सनातन धर्म के ये जो पहचान है ओला वो मन में डालें, संस्कार ला डालें, तो निश्चित रूप से वो जो लड़का है आगे युवक बन करके वो संस्कारवान बनी और हमार भारतवर्ष विश्वगुरु तब रही से जब संस्कृत के सम्मान सम्मान होवत रहिस, संस्कृत हमार बोल भाषा में रही से और संस्कृत से लोग संस्कारित होवत रही हैं।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। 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 एकदम सही कहना, हाँ।
वो समय यह विश्वगुरु रही हमार भारतवर्ष है।
हम्म।
तो यदि हम संस्कृत लागे बढ़ाबो, हमार भारतीय संस्कृत सनातन धर्म के जो संस्कार है ओला हम लइका में डालबो, तब कहीं जाकर पुनः हमार भारतवर्ष है वह विश्वगुरु बने जा सकते।
हम्म। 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 बिल्कुल सही कहना है आपके। कहे जाथे कि तीन बचावत देश ला सती संतो शूर, तीन डुबावत देश ला कपटी कायर क्रूर। जब जब समाज दिग्भ्रमित होथे, उमा भटकाव आथे, तो संत समाज आगू आथे, तो आपके भूमिका और बढ़ जाथे, काबर कि आप तो अ, अध्यात्म से भी जुड़े हो, धर्म से भी जुड़े हो और छत्तीसगढ़ गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष भी हो, बोला आप कैसे लेता हो?
निश्चित रूप से किसी भी समाज ला आगे बढ़ाए के लिए और पथ प्रदर्शक दे के लिए संत समाज बहुत ही प्रमुख होथे और संत समाज के बात ला समाज हम मानते भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
एका नाम से संत समाज के बहुत बड़े उत्तरदायित्व भी बनथे।
हम्म।
और जहाँ तक धर्म और राजनीति की बात है तो ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं।
हम्म। हम्म।
धर्म में राजनीति बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, लेकिन राजनीति धर्म आवश्यक है।
हम्म। हम्म।
यदि राजनीति धर्म नहीं रही तो राजनीति उच्छृंखल हो जाही, पंगु हो जाही और वह फिर स्वतंत्रता और स्वच्छंदता में बहुत अंतर है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ठीक कहा था।
यदि धर्म नहीं रही राजनीति में तो राजनीति उच्छृंखल हो जाही और वह अपन मन के काम करे लगी।
हम्म। हम्म।
ये धर्म ही है जो राजनीति नियंत्रित करके रखते।
हम्म। हम्म।
तो एक नाम से धर्म में राजनीति कभी नहीं होनी चाहिए, लेकिन राजनीति धर्म नितांत आवश्यक है और रहना ही चाहिए उसे।
हम्म। अक्सर ये देखे जाते कि जब संत समाज जन है राजनीति में रुचि लेते या राजनीति में अपन भागीदारी सुनिश्चित करते, तो जैसे कहते कि भाई ये वाले संत जन है ये पार्टी के समर्थक है, या ये वाले अ, जिन संत है ये पार्टी के समर्थक है, लेकिन जिन संत समाज है ओखर जिन अ, मुख्य उद्देश्य है तिन समाज कल्याण है, चाहे कोनो भी राजनीतिक अ, मार्ग से वो जाए हुआ है या कोनो भी राजनीतिक पार्टी या कोनो भी राजनीतिक दल के माध्यम से समाज ला नवा दिशा दे के काम या समाज के उत्थान के काम हो सके। लेकिन हमेशा जन अभी युवा पीढ़ी, काबर कि बहुत सारा ऐसा संत भी आ जाते हैं जिन संत के लिबास में थे, भेष में थे, लेकिन वो वास्तव में वो संत जिन आचरण है तेकर वो पालन नहीं करें।
एक वजह से आज के समय में राजनीति में जब संत आते तो बहुत सारा सवाल उठते। वो इसने बात आप ला भी कई बार जिन है ओकर से आप मुखारबिंद हुई आपके भी कि आपके भी ओकर सामना हुए हुई कि भाई आप जो संत होते हुए राजनीति में आए हो, तो ऐसा सवाल के का जवाब हो सकत?
देखिए, मैं पहले ही कहा हूँ कि धर्म में कभी भी राजनीति नहीं होना चाहिए।
हाँ।
देखिए, राजनीति धर्म आवश्यक है और राजनीतिक धर्म रहना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आज पूरे भारतवर्ष का पूरा विश्व में करपात्री जी महाराज का नाम आप सुने हुए हैं।
हम्म। हाँ बिल्कुल, हाँ।
एकमात्र ऐसे संत हैं करपात्री जी महाराज, ये धर्म सम्राट कहे जाते हैं।
हम्म। धर्म सम्राट, हाँ।
धर्म सम्राट यदि कोई ले कहते हैं वो करपात्री महाराज है।
करपात्री जी महाराज, हाँ।
आज तक कोई संत धर्म सम्राट नहीं कहेंगे, केवल करपात्री जी के छोड़।
हम्म।
करपात्री जी महाराज भी जब देखिन कि केवल कथा भागवत कह करके, केवल प्रवचन दे करके समाज नहीं सुधारे जा सके, तो करपात्री जी महाराज सबसे पहला शुरू करीन कि रामराज परिषद को गठन करीन और कहिन कि रामराज परिषद के बैनर तरे हमर जो समर्थक हैं, हमर जो शिष्य परिवार हैं, वो राजनीति में आवाएं।
हम्म। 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 हम्म।
और ये कह करके वो झोपड़ी छाप चुनाव चिन्ह रखीन अपन।
हम्म।
और मध्य प्रदेश, तब हम मध्य प्रदेश में हुआ था ना, विभाजित मध्य प्रदेश में, अब पूरा भारतवर्ष में वो एक प्रचार प्रसार करीन।
हम्म। हम्म।
तो एक नींव तो धर्म सम्राट करपात्री जी महाराज डाले हैं, जो सर्वमान्य संत हैं और सब वेदों पुराणों को ज्ञाता रहे हैं, वो एक नींव डाले हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल ठीक कहा था।
तो जब कोई भी संत महात्मा समाज सुधार के विचार करते हैं और राजनीति में यदि आना चाहते हैं तो समाज लोगों का स्वागत करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक नाम से काबर की से, राजनीति सेवा का सशक्त माध्यम है।
हम्म, बिल्कुल ठीक कहा। हम्म। हम्म। हम्म।
यदि कोई व्यक्ति राजनीति रह करके सेवा करना चाहते तो निश्चित रूप से करना चाहिए और आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और अच्छे लोगों तो राजनीति में और ज़्यादा आना चाहिए।
हम्म।
आज के समय के मांग है कि अच्छा अच्छा व्यक्ति मन, साफ स्वच्छ छवि वाले व्यक्ति मन यदि राजनीति में आई तो निश्चित रूप से समाज में सुधार आई।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
और आज के जो आ, सोच है कि प्रगति करने के लिए और कोई भी आ, जो शासन की योजना है ओला जल्दी से समाज के बीच में लाए के लिए तेकर लिए संत समाज सबसे आगे आए और समाज के अच्छे व्यक्ति मतलब केवल संत ही नहीं, समाज के अच्छे व्यक्ति मतलब राजनीति में आकर के सेवा कार्य करना चाहिए, विशुद्ध सेवा करना चाहिए, राजनीतिक काम ही सेवा करना है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। जी, अभी समय जिन्हें है व्हाट्सएप के, सोशल मीडिया के ज़माना आगे है, लेकिन वो समय जब गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज रामचरितमानस लिखिन और धीरे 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 भारत के हर गांव तक वो पहुंच गए। वो समय वैसन प्रचार प्रसार के माध्यम से तब वो चीज़ पहुंच गए। लेकिन आज के समय में वायरल जिन शब्द यूज़ करे जाते, वायरल शब्द हमन उपयोग करथन और ओकर बाद वो विषय ला वायरल करे जाते। तो वो समय संत मन या जिन भी आध्यात्मिक रूप से जुड़े व्यक्ति मन वो का चीज़ से करत नहीं के गांव-गांव तक वो चीज़ है, गांव-गांव तक वो है ज्ञान के अलग जगह पर जिन भी चीज़ के निर्माण वो करत रही ने, जिन भी चीज़ वो लिखत रही ने, वो पहुंच जात रही सर।
काय है संत महात्मा मन पथ प्रदर्शक होते हैं और समाज के हर बात ला, हर छोटे बड़े बात ला समाज हित मोला रखे को मन कोशिश करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
का कहे भी गए हैं कि जहाँ न पहुँचे रवि और वहाँ पहुँचे कवि।
हम्म। हम्म।
कवि से तात्पर्य कवि, साहित्यकार, आ, लेखक, ये सब।
हम्म। हम्म।
रवि से तात्पर्य सूर्य की प्रकाश, कि जे जगह सूर्य के प्रकाश भी नहीं पहुँचे, ये है कि संसार के हर जगह सूर्य प्रकाश पहुंच जाते, लेकिन कहीं कोई ज़्यादा झुंझाट है वहाँ भी यदि सूर्य प्रकाश नहीं पहुँचे तो वहाँ भी कवि के लेखनी पहुँच जाते।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल ठीक कहा तो आप।
और यही काम कवि मन आ, करे हैं।
हम्म।
और गोस्वामी तुलसीदास तो महाकवि रहे हैं।
हम्म।
समाज के हर बात ला, कारण कि समाज ला दिशा दे के काम गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज करे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनका लिखे द्वारा जो रामचरित मानस है, उनका कृति, वो केवल धार्मिक ग्रंथ नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
समाज के ऐसे कोई पक्ष नहीं है, ऐसे कोई पहलू नहीं है जेला श्री रामचरित मानस स्पर्श नहीं करत होही।
हम्म।
वो घर के मुखिया के विषय भी वो लिखिन कि मुखिया मुखसो चाहिए, खान पान को एक, पालय पोषय सकल अंग, तुलसी सहित विवेक।
हम्म। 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 हम्म।
खाए काम मुख अकेला करते, खट्टा हो, मीठा हो, कड़ुआ हो, तीता हो, जो भी खाते अकेला, लेकिन शरीर के कौन अंग ला कितना कितना विटामिन चाहिए, शरीर के कौन अंग ला कितना रस चाहिए, एकर निर्धारण मुख विवेक पूर्वक करते।
हम्म। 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 हम्म।
मुख अविवेक पूर्वक बंटवारा नहीं करे, विवेक पूर्वक बंटवारा करते।
बहुत अच्छा। हम्म।
आए मुख के ही भलमनसाहत है कि आज हमारा शरीर सुचारू रूप संचालित हुआ थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो पंक्ति है, ये एक पंक्ति ला आज के जनमानस ला आत्मसात करनी चाहिए कि जब कोई पद में पहुंचत हैं या सेवा के अवसर मिलत है तो केवल भाई भतीजावाद मत देखें, मुख के समान यदि वो व्यवहार करही तो निश्चित रूप से बात ला हर कोई मानही और समाज बहुत आगे बढ़ी।
हाँ। हम्म। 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 बिल्कुल ठीक कहना, बिल्कुल ठीक कहना। आप छत्तीसगढ़ गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष हो, आपके दायित्व और बढ़ गए है, पहली से भी ज़्यादा बढ़ गए है, ये दायित्व ला कैसे लेते हो आप?
मोला बहुत अच्छा सेवा के अवसर मिले है।
हाँ।
दूधाधारी मठ में रह करके और यहाँ संबंधित गाँवों में लगभग 18 गौशाला का संचालन दूधाधारी मठ और शिवनारायण मठ के द्वारा किए जाते, जहाँ 200 से लेकर के 2000 तक के गौ माता गौवंशियों के सेवा हमन करत हन।
हम्म। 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 हम्म।
हमार प्राथमिकता दूध नहीं है, हमार प्राथमिकता विशुद्ध रूप से गौ माता के सेवा है।
हम्म। हम्म।
यही बात ला देख करके Chhattisgarh के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी मोला गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष बनाए हैं।
हाँ। हम्म।
उनका सोच होइस कि महंत जी महाराज आप मठ में चार दिन रहकर गौ माता की सेवा करा था, अब आप ला पूरा Chhattisgarh कोने कोने घूम करके गौ माता की सेवा करना है और कराना है, ये मोला दायित्व दे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब से मोला दायित्व सौंपे हैं तब से Chhattisgarh के विभिन्न जगह विभिन्न जिला में जा जा करके जहाँ जहाँ गौशाला संचालित है और वो गौशाला जो गौ सेवा आयोग के द्वारा पंजीकृत है, वहाँ वहाँ जा करके हम देखा थन गौ माता कैसे वहाँ सेवा शुश्रूषा हुआ, कैसे रख रखाव हुआ थे, गौ माता कहीं कोई कष्ट नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
काबर की ये गौशाला के उनके जाए के उद्देश्य यह भी है कि बरसात के समय में आप ला सही स्थिति पता लगी कि बरसात में गौ माता कीचड़ में है कि सूखा में है, का स्थिति है, उनके खाए पिए की व्यवस्था है कि नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बरसात में विशेष प्रकार के बीमारी भी होते तो वो बीमारी तो मन के नहीं है, मन स्वस्थ हैं।
हम्म। हम्म।
ये देखे के नाम से हम पूरा Chhattisgarh भ्रमण करत हन। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँ माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ला, हमारे विभागीय मंत्री रविंद्र चौबे जी ला, जो मोर जीवन के दिनचर्या में शामिल है, वो सेवा के अवसर मोला प्रदान करे हैं, तो मैं एला एक सेवा के अवसर ही मान के चलता हूँ।
जी। जी। हम्म। हम्म। बहुत अच्छा जी। जी, Chhattisgarh ह नवा तरीका से गौ जिन है ओला परिभाषित करिस, गौधन जिन है वो शब्द आइस और वो हिसाब से अब काम होवत है, वो कैसे टाइप के काम होते ओमा?
निश्चित रूप से माननीय भूपेश बघेल जी के ये सोच है, ये उनका परिकल्पना है कि Chhattisgarh में गोधन के संरक्षण संवर्धन होना चाहिए।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
यही बात लेकर के वो गोठान योजना के लेकर के आए हैं और Chhattisgarh में लगभग बीस हजार गांव हैं, प्रत्येक गांव में गौठान बनाए के उनकर योजना है, जेमा शुरुआती दौर में प्रथम चरण में ढाई हजार गांव में गौठान बन के तैयार हो गए।
हम्म। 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 हम्म।
आज के तारीख में लगभग आठ हजार गांव में गौठान बन गए हैं, अनेक जगह में निर्माणाधीन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वैसे ही एक कदम और आगे बढ़ते हुए Chhattisgarh के जो प्रथम त्यौहार होते, जेला Chhattisgarh नांगर त्यौहार के नाम से जानते हैं, हरेली त्यौहार, वो दिन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी है एक क्रांतिकारी कदम उठाते हुए गोधन न्याय योजना वो प्रारंभ करीन, जहां प्रत्येक गौपालक से, चाहे वो गाय का हो चाहे गौवंशी या फिर भैंसवंशी का गोबर दो रुपया किलो में हमन खरीदबो, ऐसे करके वो योजना बनाई।
हम्म। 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 हरेली, हाँ। हम्म। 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 हम्म।
और ये योजना केवल Chhattisgarh नहीं, केवल भारतवर्ष नहीं, विश्व के प्रथम सरकार है कांग्रेस के Chhattisgarh भूपेश बघेल जी के सरकार, यह दो रुपया किलो में आम गौ पालक मन से गोबर खरीदत है, ओकर से विभिन्न प्रकार के उत्पाद भी बनत है और बचे हुए गोबर से वर्मी घास बना, वर्मी खाद बना करके ओला पुनः किसान मन ला दे करके वो जो जैविक खेती होथे ओला बढ़ावा दे के भी काम करत हैं।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म।
और दूसरे तरफ ये जो गौ गौवंश हैं ओला आर्थिक रूप से जोड़ करके उनका संरक्षण और संवर्धन काम किए जाते हैं।
हम्म। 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 जी, Chhattisgarh के जिन संस्कृति है तेन हमेशा जिन है गौ के आसपास ही घूमत रहते। हमर संस्कृति ग्रामीण संस्कृति है जेमा हमर तीज तिहार सब जिन है फलथे फूलथे। Chhattisgarh सरकार जिन है आई, ये आपके जिन सरकार आई से वो ह छत्तीसगढ़ी कला संस्कृति पर बहुत अच्छा काम करत है और उमा औ का काम हो सकत है औ का कल्पना परिकल्पना आपके है उमा?
निश्चित रूप से केवल Chhattisgarh ही नहीं, हमार भारतीय संस्कृति और सनातन धर्म की जो धुरी है वो गौ माता है।
हम्म। हम्म।
काबर की मर्यादा पुरुषोत्तम राघवेंद्र सरकार जी के प्रादुर्भाव भी यदि ये धराधाम में हो है तो गौ माता के लिए हो है।
हम्म। हम्म।
क्यों कहे भी गए है कि विप्र धेनु सुर संत हिता लीन्ह मनुज अवतार।
हम्म।
तो गौ माता के संरक्षण के संवर्धन के लिए होकर अवतार धराधाम में हो है।
हम्म। हम्म।
वही बात ला आगे बढ़ाते हुए हमारे Chhattisgarh सरकार है आज गोधन के संवर्धन के लिए संरक्षण के लिए काम करत है और गोधन के, अ, ला आर्थिक रूप से जोड़ करके जो लोगन के भाव है वह गौ माता के प्रति आस्था श्रद्धा विश्वास साथ बढ़ाए, ये सोच करके, अ, जो भी योजना है गौ माता के साथ जोड़ के करत हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और निश्चित रूप से जब गौ माता संरक्षित रही, संवर्धित रही, गौ माता जब सुख शांति से रही तो आशीर्वाद हम सब ला प्रदान करही और निश्चित रूप से Chhattisgarh में एक जैविक खेती के विस्तार होही और नाना प्रकार जो बीमारी, अ, रासायनिक खाद के द्वारा होते ओकर से हमारा स्वतः ही छुटकारा मिली, तो एक खुशहाल Chhattisgarh बनही, ऐसे हम विश्वास करते हैं।
हम्म। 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 जी, बहुत सारा ये चीज़ जिन है हम चाहथन कि पेड़ मत कटे, गौ के रक्षा करो या संस्कार, तमाम जिन बात होते जीवन जिए के जिन सही दिशा में जीवन जिए के जिन बात होते वो सब रास्ता धर्म अध्यात्म से जाते। तक धर्म अध्यात्म के रास्ता ले का कहीं, चाहे वो गौ रक्षा के बात हो, चाहे वो प-, अन्य पेड़ पौधा के रक्षा के बात हो, चाहे परिवार या अन्य विषय के बात हो, तो धर्म के म-, रास्ता में चल के वो चीज़ ला प्राप्त करे जा सकत है।
हमार भारतीय संस्कृति और सनातन धर्म में धर्म की जो जड़ है बहुत गहरा है और धर्म हर जगह अपन उपस्थिति दर्ज कराते
हम्म। हम्म। हम्म।
और कोई भी चीज ला मनवाए के नाम से धर्म ही सर्वोत्तम रास्ता है जेकर तहत आप कोई भी काम ला जन जन तक पहुंचाया जा सकते।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
हमर पूर्वज मन ये आज पर्यावरण के बात हुआ थे, जगह जगह योजना बना बना करके वृक्षारोपण किए जाते हैं, शासकीय स्तर पे भी, स्वयंसेवी संस्थाओं मन के द्वारा भी।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आप याद करिए हमार पूर्वज मन कभी भी योजना बना के, अ, पेड़ पौधा नहीं लगावत रहीन है, लेकिन ओमन का करत रहीन, संस्कार देते रहीन अपन लोग लेकर कि जैसे हमला तालाब में नहाना है तो तालाब के पेड़ में, अ, मेड़ में पेड़ लगा दो।
हम्म। हाँ। हम्म।
यदि जेकर पास ज़्यादा संपत्ति है तो वह तालाब खोदवावे, कम संपत्ति हो कुआं खोदवावे, जेकर पास सब कम धन है वह तालाब में पचरी बना देवे निस्तारी के लिए, जेकर पास कुछ नहीं है वह कम से कम अपन जीवन में दस ठो बारह ठो पेड़ लगा देवे और ओला अपन लोग लइका के तहत ओकर वह रक्षा करे।
हम्म। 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 ठीक कहा था। हम्म।
ओकरे बाद देखिए आज चाहे गांव होए चाहे शहर होए, 200, 300, 400, 500 साल के आप लोग पुराना पेड़ देखे में मिल जाए।
हम्म। ठीक कहा था आप, हाँ।
ये संस्कार में ही बने हैं। और आज शासन के द्वारा भी, स्वयंसेवी संस्थाओं मन के द्वारा भी योजना बना करके पेड़ लगावत हैं, तब भी उतना पेड़ दिखत नहीं है।
हम्म। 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 ठीक कहा था।
तो ये तो हमारे संस्कार में है। अब पेड़ पौधा हमें लगाना चाहिए।
हम्म।
हम अपन जन्मदिन मनाथन, जन्मदिन में लगाना चाहिए।
हम्म।
हम अपन पूर्वज में पुण्यतिथि मनाथन, पुण्यतिथि में पेड़ लगाना चाहिए।
हम्म।
अब पेड़ लगा कर भूल नहीं जाना चाहिए, ओकर रक्षा करना चाहिए, संवर्धन करना चाहिए और ओला एक बच्चा जैसे पालना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो निश्चित रूप से हमारा जो ये वसुंधरा है, हमारा जो पृथ्वी है, वो हरा भरा रही।
ठीक कहा था। हम्म। जी, Chhattisgarh में आज सबले ज़्यादा समस्या नशा के है। हमारे Chhattisgarh में भी युवा पीढ़ी तो बहुत अच्छा बढ़िया है, गर्व के बात है कि हमारे पास युवा शक्ति बहुत है, लेकिन यदि वो नशा के गिरफ्त में आ जाही तो वो युवा शक्ति के हम उपयोग कैसे कर पाबो?
निश्चित रूप से यह एक सामाजिक बुराई है।
हाँ।
और ये जो नशा है वह तो दुर्गुण ही माने जाते, अवगुण ही माने जाते, तो ओला तो बिल्कुल ही बंद होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये है कानून से या डंडे से बल नहीं हो सके, ये संस्कार से ही हो सकते कि हमारे घर के बुजुर्ग मन, समाज के बुजुर्ग मन और बुद्धिजीवी वर्ग मन छोटे छोटे लइका मन, नवयुवक मन ला ये संस्कार देवें कि नशा नहीं करे के बाद भी आदमी जीवित रहते, स्वस्थ रहते और ज़्यादा दिन तक जीवित रहते और अच्छा काम करते।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो मन के उदाहरण दे दे करके हमन ला संस्कारित करना चाहिए नवयुवक मन ला, छोटे लइका मन ला, जे मन वो संस्कार में आ करके नशा से दूर रहें और अपन दायित्व का निर्वाह करें, अपन कर्तव्य ला मन समझें।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म। जी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगिस। मैं आपसे आग्रह करूं कि हमारे जनता ला, हमारे दर्शक मन ला आप एक संदेश दो जेकर से हमारे Chhattisgarh उन्नति करे, प्रगति करे और प्रगति के पथ में आगू बढ़े।
निश्चित रूप से आप ला बहुत बहुत धन्यवाद जो आप मोला अवसर दो अपन ये चैनल के माध्यम से। मैं तो Chhattisgarh और पूरे भारतवर्ष के निवासी मन ला यही मैं आग्रह करना चाहूँ और जो दायित्व हमला मिले है ओकर निर्वाह हमला करना चाहिए और निर्वाह करके ही हम अपन Chhattisgarh ला बहुत खुशहाल और बहुत अच्छे बना सकबो, ये मैं आग्रह भी करना चाहता हूँ सबसे।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
सिर्फ स्वराज एक्सप्रेस में।